हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है राधा का घर और यहाँ पर राधा सारी तैयारियां कर रही है क्योंकि यहाँ पर सिया और राम की शादी तय होने वाली है। चलिए देखते हैं आगे की कहानी में क्या होता है।
अरे भाई राधा, सारी तैयारियां हो गई है कि नहीं भाई? देखो ये फूल यहीं पर रख दिया है मैंने। वैसे भाई साहब दीदी सब सिया को लेकर आते ही होंगे और ये तुम्हारा निठल्ला भाई पता नहीं कहाँ पर है, दिखाई नहीं दे रहा है सुबह से, कहाँ है वो?
अरे श्याम की पापा, आप इतना क्यों हाइपर हो रहे हैं? मेरा भाई बस तैयार ही होने गया है, वो आ ही रहा होगा, देखना एकदम हीरो जैसा दिखेगा। अरे वाह, मेरी सारी तैयारियां तो हो गई है। हाँ बस कुछ मिठाइयाँ और जलेबी रह गई है, चलो जाकर ले आती हूँ। वैसे सच में राम तो बहुत ही किस्मत वाला है जो उसे सिया मिलेगी। ये लड़का भी ना बहुत ही पागलपंती में बोले जा रहा है कि सिया से शादी नहीं करनी। सिया से अच्छी लड़की उसे मिल ही नहीं सकती है, एकदम परफेक्ट जोड़ी है दोनों की। अरे मैंने कहाँ पर रख दिया सारा सामान बनाकर? अरे हाँ ये रहा, ये रही मिठाइयाँ और जलेबी कहाँ पर रख दी? हाँ चलो जलेबी भी है। अरे वाह, आज तो देख लेना, आज ये रिश्ता तय होकर ही रहेगा। और यहाँ पर राधा जल्दी जल्दी सारा सामान रख रही होती है। चलो इसे यहाँ पर रख देती हूँ और जलेबी भी। अरे राम कहाँ पर रह गए तुम, जल्दी आओ।
अरे हाँ हाँ दीदी आ गया बस। ये आपने मुझे क्या दे दिया पहनने के लिए, एकदम जोकर जैसा दिख रहा हूँ। ये मैं इतने पुराने जमाने वाला कपड़ा नहीं पहनता दीदी, आपको मालूम है ना, मेरे पास थे तो इतने अच्छे अच्छे कपड़े, इतने स्टाइलिश। देखो ना दीदी, मैं इन कपड़ों में एकदम जोकर दिख रहा हूँ। बोलो ना मैं बदल के आता हूँ जल्दी से, मुझे नहीं पसंद है, ये मेरा फैशन नहीं है। अरे क्या इसने मेरे कपड़ों के बारे में क्या बोला? खुद तो गुंडों जैसा कपड़ा पहनता रहता है और शरीफ लोगों का कपड़ा पहन के ऐसे ही लगेगा ना। अरे राम, जो मिला है सही सही से पहन लो, ठीक है ना। वैसे भी सिया तुम्हारा मुंह थोड़ी ना देखेगी, देखना उसे सबसे पहले तुम्हारा कपड़ा ही पसंद आएगा। <laughs> अरे देखिए दीदी, जीजू मुझे क्या बोल रहे हैं। हैं, जीजू तो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं। मुझे क्या? अरे दीदी जल्दी से देखिए ना, मैं बदल लूँ क्या कपड़े, मुझे बिल्कुल नहीं पसंद आ रहे हैं ये।
अरे श्याम के पापा, आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं मेरे भोले भाई को? और तुम राम, अब तुम्हारे मुंह से मैं सुनूं ना कि ये कपड़े अच्छे नहीं हैं या फिर सिया से शादी नहीं करनी, वरना देख लेना मुझसे बुरा कोई भी नहीं होगा।
अरे अरे दीदी, आप बिना मुझ पर क्यों इतना प्रेशर डाल रही हैं? मुझे शादी नहीं करनी है, मान जाइए ना आप।
बस मैं कुछ भी नहीं सुनना चाहती हूँ। वैसे दीदी कहाँ पर रह गई, अभी तक नहीं आई। अरे अरे हाँ, अरे श्याम के पापा, आप तो कोल्ड ड्रिंक लाना भूल ही गए, जाइए जल्दी से ले आइए ना। वैसे भी थोड़ी बहुत गर्मी तो हो ही रही है, कोल्ड ड्रिंक पी के मजा आ जाएगा।
अरे हाँ हाँ राधा, मैं जा रहा हूँ। वैसे पता नहीं तुम अपने नल्ले भाई को बिठा कर क्या कर रही हो, उसे नहीं भेज सकती हो, जब देखो तब मुझे काम दे रही हो।
अच्छा राम, तुम यहीं पर बैठो, ठीक है ना, बस दीदी आती ही होंगी सिया को लेकर। <laughs> बस दीदी के सामने मेरी नाक मत कटने देना प्लीज राम।
अरे दीदी आप ये क्या बोल रही हैं? अरे नहीं, पता नहीं मैं कहाँ पर फंस गया। अच्छी खासी मैं अपनी ऐश की जिंदगी जी रहा था, पता नहीं कहाँ पर आ गया मैं।
<laughs> बिस्किट।
<laughs> अरे श्याम को तो देखो, मेरा प्यारा बच्चा। अरे धीरे धीरे खाओ, बहुत सारे सामान है, सब खा लेना, ठीक है ना? <laughs> मेरा प्यारा श्याम। और फिर यहाँ पर चंदा, सोनम और सोनम के पापा आ जाते हैं। चलो चलो जल्दी चलो,
हम तो सच में बहुत ही लेट हो गए और ये सिया की बच्ची को अभी फोटो शूट करना था। चलो चलो चलते हैं जल्दी से।
आइए आइए दीदी, आ जाइए जल्दी से। <laughs> मैं बहुत ही तो खुश हूँ। अरे लेकिन सिया कहाँ पर है? वो तो नहीं दिखाई दे रही, कहाँ पर गई?
अरे वाह, देखो तो मेरी बहना ने कितना सारा इंतजाम किया है। हो, राधा तुम तो कमाल हो, बेमिसाल हो।
अरे सोनम के पापा ये क्या कर रहे हैं आप?
आप बिना लगता है मेरी नाक कटवा देंगे।
अरे क्या दीदी, ये सब मैंने खाने के लिए ही तो बनाया है। अरे लेकिन वैसे सिया कहाँ पर, वो दिखाई नहीं दे रही है। अरे हाँ हाँ राधा, वो बस आ ही रही है, रास्ते में ही होगी, बस थोड़ी देर और, बस थोड़ा सा पता नहीं बोल रही थी फोटो शूट कर लूँ। तुम चिंता मत करो, वो आ रही होगी।
अरे नहीं नहीं, उसे नहीं आना चाहिए, चलो इससे पहले मैं ही खिसक लेता हूँ। <laughs> वैसे मुझे सच में उससे शादी नहीं करनी है, अपनी ज़िंदगी बर्बाद नहीं करनी है उसके साथ। चलो मैं जाता हूँ जल्दी से यहाँ से।
दीदी ने मुझे अकेला ही छोड़ दिया। चलो चलो जल्दी जाती हूँ, जल्दी जाती हूँ। अरे अरे आ,
अरे अरे संभालो।
अरे अरे छुछुंदर गई के, छोड़ो मुझे, छोड़ो जल्दी से, हैं, छोड़ो मुझे।
क्या कहा, छोड़ दूँ? अच्छा ठीक है, ये लो छोड़ दिया। <laughs>
अरे मेरी कमर, छुछुंदर गई कि तुमने ये जानबूझ के किया, तुमने मुझे फिर से जानबूझकर नीचे गिरा दिया।
अरे देखो, अब तुम्ही ने तो मुझे बोला कि छोड़ो मुझे छोड़ो, तो मैंने छोड़ दिया, और क्या। हाँ पागल लड़की। हो, हो बहुत ही मजा आया मुझे तो।
तुम जैसे नल्ले लड़के से तो मैं बिल्कुल भी शादी नहीं करूंगी। हम्म, चाहे तुम दुनिया के आखिरी लड़के क्यों ना हो, मैं कुंवारी ही मर जाऊंगी, लेकिन तुम्हारे साथ तो शादी बिल्कुल भी नहीं करूंगी। मुझे थोड़ी ना तुमसे शादी करके अपनी जिंदगी बर्बाद करनी है। हैं, बड़े आए मुझसे शादी करने वाले, हटो मेरे रास्ते से, हटो।
अरे ओ, ओ, अरे
<laughs> बहुत ही मजा आया, इसे मुझे गिराया था ना।
अरे देखो तो इसे मुझे कैसे गिरा दिया, इसे मैं छोड़ूंगा नहीं, देख लेना, इसे तो मैं बदला जरूर लूंगा। छिपकली कही कि देख लेना, मेरा नाम भी राम है, मैं इससे बदला जरूर लूंगा। हो। वैसे इस लड़की के जितनी पागल लड़की तो मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखी, कभी भी, पहली बार मिल रहा हूँ। <laughs>
अरे श्याम, मैं तुम्हें कब से देख रही हूँ, गपर गपर खाई जा रहे हो। देखो मेहमान हम हैं और तुम तो भुक्कड़ के जैसे कैसे खा रहे हो। मुझसे भी कुछ पूछो, मुझे भी खाना है, है? इसको तो बिल्कुल भी मेहमान नवाजी करनी नहीं आती है। अरे वाह सिया, तुम तो एकदम परी दिख रही हो, कितनी सुंदर दिख रही हो, किसी की नजर ना लगे तुम्हें। <laughs> शुक्रिया दीदी आपका। <laughs>
अरे हाँ, मेरी साली तो खूबसूरत है ही। हो। अरे वाह, अंकल तो बिल्कुल भी नहीं बदले, जैसे पहले थे वैसे के वैसे ही हैं, मेरे एकदम बचपन के जैसे। वाह अंकल, आप तो अभी तक ऐसे ही हैंडसम बने हैं। क्या तुमने मुझे फिर से अंकल कहा? खबरदार जो तुमने मुझे फिर से अंकल कहा तो, वरना देख लेना मुझसे बुरा कोई भी नहीं होगा। कभी अपनी शक्ल भी देख लिया करो आईने में। हाँ, बड़ा आया मुझे अंकल बोलने वाला, पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं डिस्टर्ब करने के लिए। चलो मैं जलेबी खाता हूँ।
अरे भाई मैंने ऐसा भी क्या बोल दिया, चलो अब चुप ही बैठता हूँ यहाँ पर।
अरे राम तुम इतने दूर क्यों बैठे हुए हो, चलो आओ सिया के पास बैठ जाओ, ठीक है ना? मैंने अभी तक तुम्हें अच्छे से नहीं देखा है, चलो पास में बैठ जाओ सिया के, आओ जल्दी से। राम चलो आओ जल्दी से, दीदी बोल रही है ना।
अरे दीदी अब इसकी क्या जरूरत है, बैठा तो हूँ मैं।
अरे राम आओ जल्दी से।
अच्छा ठीक है, कहीं जाने की जरूरत नहीं है, सिया के पास तो बिल्कुल भी नहीं, यहीं पर बैठो।
राम जल्दी करो।
अरे हाँ हाँ दीदी आ रहा हूँ आ रहा हूँ। अरे अब सर को भी कि यहीं पर बैठे रहोगी, चलो सर को सुना नहीं क्या तुमने?
पता नहीं मुझे और क्या क्या करना पड़ेगा। हाँ।
पता नहीं मुझे भी और क्या क्या करना पड़ेगा, चलो बैठता हूँ यहाँ पर, मोटी कही की।
अरे वाह देखो तो जरा दोनों की जोड़ी कितनी प्यारी है, एकदम राम और सिया जैसी, किसी की नजर ना लगे। अरे वाह तुम दोनों साथ में सच में बहुत ही अच्छे लग रहे हो। हाँ दीदी आप सही बोल रही हैं। <laughs> सिया तो जब छोटी थी तभी मैंने सोच लिया था कि इसकी शादी मैं राम के साथ ही करूंगी। हाँ राधा, और मुझे भी राम अपने सिया के लिए बहुत ही ज्यादा पसंद है। <laughs> वैसे कृष्णा कहाँ पर है, दिखाई नहीं दे रहा है। और यहाँ पर कृष्णा ठंडा लेकर आ जाता है।
अरे चलो चलो जल्दी जाता हूँ, कितना धूप है। चलो अच्छा है अभी ठंडा ठंडा कोल्ड ड्रिंक पीऊंगा, <laughs> मजा ही आ जाएगा।
अरे श्याम के पापा आ गए, आइए आइए बैठिए, आप भी बैठ जाइए, देखिए सब आ गए हैं, बस इस महफिल में आपकी ही कमी थी। <laughs> अरे वाह ये बिस्किट कितनी टेस्टी है। अरे वाह कितनी टेस्टी जलेबी है, खाकर मजा ही आ गया।
वैसे सिया तुम तो बहुत ही बड़ी और खूबसूरत हो गई हो, जब तुम छोटी थी तब मैं तुम्हें खिलाया करता था। हाँ, शायद तुम इस निठल्ले राम को भी कुछ ना कुछ अच्छा सिखा ही दोगी। हाँ, हाँ, क्यों भाई साहब? अरे वाह कृष्णा, क्या बात बोली है तुमने, हाँ एकदम सही कहा।
हाँ हाँ एकदम सही कहा। बस अगर शादी हो जाए तो देखना मैं इसे छोड़ूंगी नहीं, इसका जीना हराम कर दूंगी।
हाँ, बड़ी आई मेरा जीना हराम करने वाली, देखना मेरा नाम राम है, राम किसी के सामने नहीं झुकता हूँ।
हाँ राम तुम एकदम सही बोल रहे हो, आप सब क्यों राम के पीछे पड़े हो, कितना प्यारा बच्चा है, अब कोई कुछ भी नहीं बोलेगा राम को, ठीक है ना? मुझे तो ये रिश्ता कबूल है। हाँ और मुझे भी।
अरे चलो चलो राधा जल्दी से कोल्ड ड्रिंक निकालो।
हाँ हाँ मैं निकालती हूँ श्याम के पापा। अरे वाह ये तो बहुत ही ठंडा है। चलो चलो इसको पीकर तो मजा ही आ जाएगा। ले लो सोनम, ले लो, जिसको जिसको चाहिए आकर ले लो कोल्ड ड्रिंक। अरे हाँ राधा आंटी मुझे चाहिए, दीजिए।
अरे वाह ठंडा पीकर तो मजा ही आ गया, हो एकदम तरोताजा हो गया।
अरे हाँ सोनम के पापा, मजा ही आ गया कोल्ड ड्रिंक पीकर तो। अरे वाह, अरे वाह दीदी आपने बिस्किट तो बहुत ही यम्मी बनाया है। अरे वाह और ये केले का चिप्स भी। और यहाँ पर सभी सिया को खाते हुए देख रहे होते हैं। अरे वाह जलेबी तो मेरी फेवरेट है, मजा ही आ गया। और क्या है? हाँ ये।
अरे वाह कितना टेस्टी है ये, आज तो मजा ही आ गया।
अरे देखो तो जरा कैसे भुक्कड़ जैसे खा रही है, जैसे इसे खाना ही ना मिलता हो। सौ साल की भुक्कड़ तभी तो बोलो इतनी मोटी ताजी कैसे है ये आखिर।
तुमने कुछ बोला क्या?
अरे अरे मैं क्या बोलूंगा, खाओ खाओ तुम अच्छे से खाओ।
अरे वाह मजा ही आ गया, कितना अच्छा ठंडा है। सच्ची में आज तो मजा ही आ गया। अरे एक्सक्यूज मी, माफ करना।
अरे ये तो डकार भी मारती है। अरे इतने जोर से कोई डकार मारता है क्या? इंसान हो कि जानवर समझ में नहीं आता है।
अरे ये कौन सी बात हुई, डकार ही तो मारा है सिर्फ।
अरे मुझे रिश्ता मंजूर है।
अरे हाँ हाँ मुझे मंजूर है, मंजूर है, हाँ मुझे भी।
अरे अब सब है राजी तो ये क्या करेगा गाजी।
अच्छा बच्चे तुम दोनों जाओ और अकेले में बात कर लो अच्छे से, ठीक है ना? जो पूछना एक दूसरे से पूछ लो। हाँ हाँ और मैंने छत पे सारा इंतजाम कर दिया है, जाओ जाओ तुम दोनों।
अरे दीदी ने मुझे कहाँ पर फंसा दिया, लगता है पूरी जिंदगी इसके साथ ही काटनी पड़ेगी। चलो जाता हूँ मैं, लगता है इस जाल में मैं आज फंस ही जाऊंगा। अरे नहीं,
ये सब कुछ दीदी की वजह से ही हुआ है ना, मैं यहाँ पर आती हूँ ना ये सब होता। चलो जाती हूँ। अरे हिल पहन के मैं कैसे चढ़ूँ आखिर ये सीढ़ी? अरे आ आ अरे नहीं, अरे दीदी बचाओ।
अरे अरे रुक जाओ रुक जाओ। अरे ये क्या तुम्हारी आंखें हैं कि बटन? देखो मैंने तुम्हारी जिंदगी दूसरी बार बचा ली, देखा? अब कस के पकड़े रहना वरना गिर जाओगी।
अरे हाँ हाँ ठीक है ठीक है, मुझे ऊपर खींचो जल्दी से, हटो यहाँ से। और यहाँ पर सिया और राम दोनों बैठकर बातें करने लगते हैं। अच्छा तो छछूंदर बताओ, तुम पढ़े लिखे हो या ऐसे ही गवार हो?
अरे क्या कहा गवार, मैंने एमबीए किया है समझी। वैसे तुम बताओ, तुम्हारी शक्ल से तो लगता है तुम इतनी बड़ी गवार ही होगी।
क्या शक्ल से तो लगता नहीं कि तुम एमबीए पास हो। <laughs>
हंसना बाद में, पहले ये तो बताओ तुमने दूसरी भी पास की है कि नहीं हो?
क्या? <laughs> मैं डॉक्टर बनने वाली हूँ, बस मेरी डिग्री आ जाए, समझे?
हाँ हाँ मुझे पता है, पागलों का ही इलाज करने के लिए तुम डॉक्टर बन रही होगी।
अरे हाँ तुमने बिल्कुल सही कहा, और पता है सबसे पहला इलाज मैं तुम्हारा ही करूंगी, टेंशन मत लो, क्योंकि तुम सबसे बड़े पागल हो।
अरे क्या हो, हो, हो,
और यहाँ पर सिया और राम दोनों जोर जोर से हंस रहे होते हैं। अरे राधा सुन रही हो ना, मुबारक हो, अब हमारी दोस्ती रिश्तेदारी में बदलने जा रही है, मैं बहुत ही खुश हूँ। अरे हाँ दीदी मैं भी बहुत खुश हूँ। चलो अब हमें एंगेजमेंट की तैयारी करनी है, क्यों राधा? <laughs> बहुत ही ज्यादा हमें काम करना है। हाँ दीदी। ये ये कॉन्ग्रेचुलेशंस एंड सेलिब्रेशन, ये मैं मासी की शादी में बहुत ही डांस करूंगी। <laughs>
चलो एक तरफ से अच्छा ही हुआ, दोनों पागल हैं एक दूसरे के जैसे। हो आखिरकार इन दोनों सहेलियों ने जो सोचा था वो कर ही रही हैं। चलो जो होता है अच्छे के लिए ही होता है। हो
दोस्तों अगर आपको हमारे आगे की कहानी देखनी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.